दोस्तों इस वीडियो के अंत में पूछे गए एक सवाल का जवाब दीजिए और जीतें 200 रुपए तक का पेटियम कैश भी दोस्तों अगर आप भी विराट गोहली को एक शानदार खिलाणी मानते हैं तो प्लीज इस वीडियो को अभी दिल से लाइक कर दीजिए दोस्तों भारत और श्री लंका के बीच T20 सीरीज का दूसरा मुकाबला खेला गया जिसमें भारतिय टीम ने पहले तो शानदार गेंदवाजी उसके बाद बहतरीन बल्लेवाजी करते हुए आसानी से ये मुकाबला जीत लिया है इस मैच की बात करें तो टोस जीता भारतिय टीम ने और पहले गेंदवाजी करने का फैसला लिया पहले बल्लेवाजी करते हुए श्री लंका की टीम को भारतिय गेंदवाजों ने 142 रणों पर ही रोक दिया अब दोस्तों आपको बता दें कि 143 रणों के लक्षी का पीछा करने उतरी भारतिय टीम की शुरुआत काफी शांदार रही और दोनों उपनर्स केल राहुल और शिकर धवन ने शांदार बल्लेवाजी करते हुए पावर प्ले में चवण रन बटोरे इसके बाद भी दोनों चोरों से लगातार श्री लंकाई गेंदवाजों की धुनाई हो रही थी कि तभी दसवे ओवर की पहली गेंद पर केल राहुल को तेज गेंदवाज हसरंगा ने आउट कर दिया राहुल ने 32 गेंदों में 45 रंड बनाई जिसमें 64 के शामिल थे इसके बाद दुस्तों तुरंद ही 12 ओवर की पहली गेंद पर एक बार फिर से 30 गेंद वाज हसरंगा ने भारतिय टीम के दूसरे सलामी बल्लेवाज शिखर धवन को भी LBW आउट किया धवन 29 गेंदों में 32 रंड बनाकर आउट हुए इसके बाद स्रेश एयर और विराट कोहिली के बीच एक बड़िया साजिदारी हुई और दोनों ने मिलकर आसानी से भारत को ये मुकाबला जिता दिया हाला कि दोस्तों 28 गेंद पर स्रेश एयर आउट जरूर हुए लेकिन इसी ओवर की तीसरी गेंद पर कोहिली ने एक शांदार छक्का मार कर भारत को ये मैच जिताया एक तरफ जहां स्रेश एयर ने 26 गेंदों में 34 रंड बनाए तो अहीं विराट कोहिली ने 17 गेंदों में तावर तोड 30 रंड बना कर नौट आउट रहे अपनी पारी में कोहिली ने एक चौका तो अहीं दो लंबे छक्के भी लगाए अब दोस्तों आपको बता दें कि इस मैच के 17 गेंदों में विराट कोहिली ने लसिट मलेंगा की धुनाई करते हुए सबी को हिला कर रख दिया जिहां इस ओवर की पहली गेंद पर कोहिली ने एक शांदार चौका मारा इसके बाद इसी ओवर की तीसरी गेंद पर लॉंगाउन की तरफ गोहिली ने एक लंबा गगन चुम्बी छक्का मार कर सभी को ये बताया कि क्यूं वो दुनिया के सबसे बहतरीन बल्लेवाज हैं दोस्तों इसी जीत के साथ भारतिय टीम ने इस सीरीज में भी एक जीरो से अपनी बड़त बना ली है ऐसे में आपको इस मैच में भारतिय टीम का प्रदरेशन कैसा लगा हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताये अब दोस्तों मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा और उस सवाल का सही जवाब देने पर आप 200 रुपए का पेटियम कैश भी जीत सकते हैं जी हाँ तो सवाल ये है कि रोहिट शर्मा ने अपने वंडे करियर का दूसरा दोहरश दक किस टीम के खिलाफ लगाये था इसका जवाब जल्दी सी जल्दी आप नीचे कमेंट में बता सकते हैं तो दोस्तों फिलाल इस वीडियो में इतना ही है अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज अभी इसे लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए और किर्केट से जड़ी सभी लेटेज न्यूज पाने के लिए अभी हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और उसके बगल का जो बैल आइकन है उसे भी ध्यान से ज़रूर दबाईए जिससे की मैं जो भी नई वीडियो डालूँगा तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच पाएगा और आप उस वीडियो को देख पाएंगे तब तक के लिए दोस्तों हस्ते रहिए बाई बाई